उत्रप्रदेश के मैंपुरी से लोग सबस्तान सा डिमपल यादब ने लोगी सरकार पर निशाना साधा है दिली में संसद के सत्र में हिस्सा लेने पहुंची डिमपल यादब ने योगी सरकार पर हमला बोलते हुए कहा के योपी सरकार सिर्फ लौट स्पीकरों पर बात कर सकती है लेकिन एहम सवाल युवाओं की नौकरी का है डिंपल यादव ने कहा कि लाओड स्पीकर को लगाने या हटाने से महिलाओं की सुरक्षा सुनेश्वित नहीं हो सकती और नहीं इस से किसान उकिया दोग नहीं होगी कि यो समय होगी यो कि यूपी काली रॉड्स्पीकर अरोडी कर सकता आओर तरो मेरा मानना है कि अब है ने मध्यरी तवार है हैं मेले कि लोग swimming रोजभार कैसे मिले की पैरदेश आगे कैसे ने रहे हैं यह लगने के मातिम पर हम ना हमारी रहनाएzenie अमारे हमारे युवाओं को रोजगार मिल रहा है, ना हमारे किसानों की आए दुबनी हो रही है। फिर लोग को सबजना चाहिए कि अगर देश को आगी ले जाना है, तो इन सब बातों को छोड़ कर सब को मिल देश के आगे बढ़ने का नाम है। बता दें कि उत्तर प्रदेश सरकार ने बीते दिनों धार्मिक स्थलों से लौट स्पीकरों को हटाने के निर्देश दिये थे साथ ही जिन स्थलों पर लौट स्पीकर ज़रूरी थे उनके लिए सक्त नियम निर्धारित किये गए थे इसे लेकर प्रदेश की सियासत में काफी बवाल मचा था तो वहीं साल 2022 में भी धार्मिक स्थलों से ऐसी कितनी ही तस्वीरे सामने आई थी जहां मस्जिदों से लाउट स्टिकरों को हटा दिया गया था मगर अब डिंपल यादव ने बातों ही बातों में योगी सरकार पर सामप्रदैक्तफ फैलानी की तरफ इशारा भी करही दिया है एक आँकणे के मुताविक यूपी में लगभग 54,000 से ज़्यादा लाउट स्टिकर उतारे जा चुके हैं जबके 60,000 से ज़्यादा लाउट स्टिकरों की तैमानक के अनुसार आवाज कम की जा चुकी है मगर अब डिंपल यादव की बातों ने सरकार को सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया है बीजेपी सरकार ही विपक्ष के खिलाब विकास के मुद्दों को लेकर वार करती है मगर इस पार डिंपल ने उसी फ्रेंट पर बीजेपी पर तीक आमला किया है